हेलो गाइस, मेरे YouTube channel Pooja with education में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ मैथ का इम्पोर्टेंट सेशन L.C.M. लघुत्तम समावर्तक का पार्ट टू। तो मैंने आपको पार्ट वन कवर करा चुकी हूँ। तो जितने भी स्टूडेंट SSC GD की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक कीजिए, और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। तो गाइस, मैंने आपको नंबर सिस्टम संख्या पद्धति का चैप्टर कवर करा चुकी हूँ। तो आज की इस वीडियो में L.C.M. का चैप्टर कवर करेंगे। तो चलिए सेशन को करते हैं स्टार्ट। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा, कोष्टक में दिया है दो का स्क्वायर इंटू तीन का स्क्वायर इंटू पाँच इंटू सात। कोष्टक में दो का स्क्वायर इंटू तीन इंटू पाँच का स्क्वायर इंटू सात और दो इंटू तीन इंटू चार सॉरी पाँच इंटू सात का L.C.M. ज्ञात कीजिए। ओके, तो इसमें लघुत्तम समावर्तक L.C.M. के, तो देखिए क्वेश्चन को हल करते हैं, तो ध्यान से समझिएगा। तो इसमें कॉमन क्या दिख रहा है, इसमें दो और इसमें भी दो और इसमें भी दो। के, तो कॉमन इसमें दो दो दो। के, तो इसमें बड़ी से बड़ी वैल्यू क्या हो जाएगी, दो का स्क्वायर इंटू, तो आगे इसमें क्या दिख रहा है कॉमन, तीन के, और इसमें भी तीन और इसमें भी तीन, तो बड़ी से बड़ी क्या हो जाएगी इसमें तीन का स्क्वायर के। तो इतना सभी को क्लियर हुआ। इंटू फिर आगे क्या दिख रहा है इसमें कॉमन, पाँच और इसमें भी पाँच और इसमें पाँच। ओके, तो इसमें बड़ी से बड़ी वैल्यू क्या हो जाएगी इसमें पाँच का स्क्वायर इंटू, तो और कॉमन क्या दिख रहा है सात, इसमें भी सात और इसमें भी सात, तो इसमें क्या रखेंगे सात। ओके, तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो इसमें दो का स्क्वायर और पाँच का स्क्वायर सम और विषम वैल्यू है, तो ये विषम वैल्यू है और ये सम वैल्यू है, तो दोनों का गुणा करेंगे तो इसमें जीरो का निर्माण होता है। तो इसमें क्या करेंगे, पाँच का स्क्वायर कितना होता है? पच्चीस इंटू दो का स्क्वायर होता है चार इंटू और तीन का स्क्वायर होता है नौ इंटू और सात को सात ही रखेंगे, ओके। तो इतना क्लियर हुआ। तो इसमें क्या कर लेंगे? गुणा। तो इसमें गुणा करेंगे पच्चीस इंटू चार करेंगे कितना आ जाएगा? सौ, और सौ इंटू नौ करेंगे नौ सौ के, और नौ सौ इंटू सात करेंगे तो इसमें कितना आ जाएगा? नौ सत्ते तिरसठ सौ के। तो यही इसका राइट आंसर होगा के। तो इसमें L.C.M. ज्ञात करना था तो इसका L.C.M. कितना आ गया? तिरसठ सौ के। तो इतना सभी को समझ में आया। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको हल करने के लिए दी थी। तो जिनका भी आंसर तिरसठ सौ आ रहा है तो उनका आंसर राइट है ओके। तो नोट कर लीजिए। तो इसमें कॉमन वैल्यू क्या थी? दो, दो और दो। दो का स्क्वायर इंटू तीन, तीन और तीन, तो दो तीन का स्क्वायर हो जाएगा इंटू पाँच, पाँच और पाँच। तो इसमें बड़ी वैल्यू रखना था तो इसमें पाँच का स्क्वायर इंटू सात और सात दिया है तो सात। तो इसमें विषम वैल्यू है और सम वैल्यू है तो दोनों का गुणा करेंगे तो इसमें जीरो का निर्माण होता है। तो इसमें क्या करेंगे? गुणा कर लेंगे तो इसमें पाँच का स्क्वायर कितना होता है? पच्चीस, और इंटू दो का स्क्वायर होता है चार इंटू तीन का स्क्वायर होता है नौ इंटू सात के। तो गुणा कर लेंगे पच्चीस इंटू चार करेंगे सौ, सौ इंटू नौ करेंगे नौ सौ, और नौ सौ इंटू सात करेंगे तो इसमें आ जाएगा तिरसठ सौ के। तो यही इसका राइट आंसर बन जाएगा के। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, दो संख्याओं का अनुपात तीन रेशियो पाँच है, यदि इन संख्याओं का L.C.M. 240 है तो दो संख्याएं क्या है के। तो क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। तो इसमें रेशियो में से भी क्वेश्चन बनते हैं के। तो इसमें प्रीवियस वाले क्वेश्चन भी कवर करेंगे के। तो इसमें भिन्न वाले और दशमलव वाले क्वेश्चन को भी कवर कराऊंगी। तो क्वेश्चन को हल करते हैं तो ध्यान से समझिएगा। तो इसमें दो संख्याओं का अनुपात कितना है? तीन रेशियो कितना है? तीन रेशियो पाँच के। तो इसमें तीन और पाँच का L.C.M कितना बन जाएगा, इसमें L.C.M बनेगा पंद्रह के। तो इसमें तीन और पाँच का L.C.M बन जाएगा पंद्रह। तो इसमें यदि इन संख्याओं का L.C.M कितना है दो सौ चालीस, तो इसका L.C.M कितना है दो सौ चालीस के। तो इसमें क्या करना है, तीन और पाँच का जो L.C.M आया है पंद्रह, तो इसमें क्या करना है डिवाइड के। तो इसमें डिवाइड करेंगे तो कितना जाएगा, इसमें वैल्यू कैंसिल हो जाएगी के। तो दो सौ चालीस कट जाएगा पंद्रह से, पंद्रह एकम पंद्रह, तो यहाँ पे कितना बचा नौ, तो पंद्रह छिक्के नब्बे के। तो कितने बार में कट जाएगा, सोलह बार में के। तो इतना क्लियर हुआ। तो दो संख्याएं क्या है, तो इसमें दो संख्याएं बताना है। तो इसमें दो संख्याएं क्या है के, तो इसमें तीन और पाँच का दो संख्याएं का क्या होगा, तो इसमें क्या रखेंगे, सोलह इंटू पहला दिया है तीन बराबर सोलह इंटू तीन करेंगे कितना जाएगा अड़तालीस, और नेक्स्ट दिया है सोलह इंटू पाँच करेंगे तो इसमें आ जाएगा अस्सी के। सोलह इंटू पाँच करेंगे अस्सी, तो इसमें आंसर बन जाएगा कि कितना अड़तालीस और अस्सी के। तो यही इसका राइट आंसर होगा के। तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा जीरो पॉइंट छत्तीस, एक पॉइंट दो, चार पॉइंट आठ का लघुत्तम समापवर्तक क्या है के। तो इसका L.C.M क्या होगा, तो इसमें क्या करेंगे, दशमलव वैल्यू है के, तो इसमें दशमलव को हटाने के लिए इसमें सौ से गुणा करेंगे के। तो इसमें सौ से गुणा करेंगे तो इसमें कितना जाएगा छत्तीस, और एक पॉइंट दो का दिया है तो इसमें कितना जाएगा एक सौ बीस, और चार पॉइंट आठ दिया है तो सौ का गुणा करेंगे तो इसमें जाएगा चार सौ अस्सी के। तो इसमें क्या करेंगे, मैं छोटी से छोटी वैल्यू दी है के, तो इसमें छोटी वैल्यू से बड़ी वैल्यू नहीं कटेगी के। तो इसमें क्या करेंगे, बारह एक सौ बीस दिया है और चार सौ अस्सी और इसमें छत्तीस, तो इसमें छत्तीस से कटेगी वैल्यू, तो इसमें क्या करेंगे, छत्तीस से कट जाएगा बारह से, ओके, बारह से छत्तीस कटेगा, ओके, तो इसमें कितनी बार में कट जाएगा, तीन, बारह तिया छत्तीस के, तो इसमें बारह से चार सौ अस्सी भी कटेगा और छत्तीस भी कटेगा, तो इसमें बारह तिया छत्तीस काट देंगे, ओके, तो इसमें क्या कर लेंगे, गुणा, तो इसमें गुणा करेंगे चार सौ अस्सी इंटू कितना, तीन, तो इसमें कितना आ जाएगा, चौदह सौ चालीस। तो इसका L.C.M. कितना आ रहा है, चौदह सौ चालीस। तो इसमें क्या करना है, इसमें दशमलव में दी है तो इसमें क्या करेंगे, सौ से गुणा किए थे तो इसमें भी सौ से डिवाइड देंगे, ओके, तो इसमें डिवाइड करेंगे तो इसमें आंसर बन जाएगा कितना, चौदह सौ चालीस, ओके, तो यही इसका राइट आंसर होगा। तो इसमें इसका लघुत्तम समापवर्तक L.C.M. क्या होगा, चौदह सौ चालीस, ओके। तो इतना सभी को समझ में आया। तो फिर से देखिए क्या करना है, तो इसमें पॉइंट में दिया है क्वेश्चन, के तो पॉइंट को हटाने के लिए तो इसमें क्या करेंगे, सौ से गुणा करेंगे। तो सौ से गुणा करेंगे तो इसमें आ जाएगा छत्तीस और एक पॉइंट दो में आ जाएगा एक सौ बीस और चार पॉइंट आठ में आ जाएगा चार सौ अस्सी। तो इसमें क्या करेंगे, छोटी वैल्यू से बड़ी वैल्यू काटेंगे तो इसमें कटेगा नहीं, तो इसमें क्या करेंगे, बारह से छत्तीस कट जाएगा और बारह से चार सौ अस्सी भी कट जाएगा, ओके। तो इसमें क्या करेंगे, बारह और छत्तीस कट जाएगा कितने बार में, तीन। तो इसमें गुणा कर लेंगे, चार सौ अस्सी इंटू तीन करेंगे तो इसमें जाएगा इसका L.C.M. चौदह सौ चालीस, ओके। तो क्या किए थे, सौ से गुणा किए थे, ओके। तो इसमें छत्तीस, एक सौ बीस और चार सौ अस्सी आया था। तो इसमें क्या करेंगे, सौ से डिवाइड कर लेंगे। तो सौ से डिवाइड करेंगे तो कितना जाएगा, चौदह सौ चालीस, ओके। तो इतना सभी को समझ में आया। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, दो संख्याओं का अनुपात चार रेशियो पाँच है और उनका एच सी एफ छः है और उनका L.C.M क्या है? तो ये क्वेश्चन पूछा गया है SSC GD 2023 में। ओके, तो क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा और कॉपी में नोट करते हुए चलिएगा। तो हल करते हैं क्वेश्चन को। तो इसमें दो संख्याओं का अनुपात कितना है? चार रेशियो पाँच के, और उनका एच सी एफ, उनका एच सी एफ कितना है? छः के। तो आगे इसमें उनका L.C.M क्या है, तो उनका L.C.M निकालेंगे। तो इसमें क्या करेंगे, छः चौ चौबीस के, तो गुणा कर लेंगे इनका, तो कितना जाएगा चौबीस। इतना क्लियर हुआ। तो इसमें छः इंटू चार करेंगे कितना जाएगा चौबीस, और पाँच इंटू चौबीस करेंगे तो इसमें आ जाएगा कितना एक सौ बीस के। तो इसका L.C.M कितना होगा एक सौ बीस के। तो यही इसका राइट आंसर होगा। तो ऑप्शन में दिया है बी नंबर इसका राइट आंसर होगा के। तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो फिर से देखिए क्या करना है। तो इसमें दो संख्याओं का अनुपात कितना दिया है चार और पाँच, तो इसमें और उनका एच सी एफ कितना दिया है छः। तो इसमें क्या करेंगे छः इंटू चार करेंगे कितना जाएगा चौबीस, और चौबीस इंटू पाँच करेंगे तो जाएगा इसका L.C.M एक सौ बीस के। तो इसका L.C.M क्या होगा, तो इसमें एक सौ बीस। ऑप्शन में दिया है ए बी नंबर इसका राइट आंसर होगा के। तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था SSC GD 2023 में के। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जामों में ज़रूर से ज़रूर देखने को मिलते हैं, तो आप ध्यान से समझिएगा और कॉपी में नोट करते हुए चलिएगा। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है दो बटे में तीन, चार बटे में नौ, पाँच बटे में छः, सात बटे में बारह का L.C.M के। तो ये भिन्न क्या करेंगे भिन्नों के, तो भिन्नों का L.C.M के। तो इसमें भिन्नों का L.C.M क्या होगा, तो इसमें यहाँ पे लिख देती हूँ। तो अंशों का L.C.M के और बटे में हरों का एच सी एफ के। तो इसमें क्या लगेगा, इसमें भिन्नों का L.C.M, तो इसमें आ जाएगा अंशों का L.C.M बटे में हरों का एचसीएफ। ओके, तो इस फार्मूला से क्वेश्चन को हल करेंगे। तो इसमें दिया है क्वेश्चन के, तो इसमें अंशों का L.C.M कितना है, इसमें दो, चार, पाँच और कितना सात। के, तो इसमें अंशों का L.C.M दिया है दो, चार, पाँच। के, और हरों का एचसीएफ कितना दिया है तीन, नौ, छः और बारह। के, तो इतना सभी को समझ में आया। तो इसमें का L.C.M तो ये दो से कट जाएगा, के डिवाइड हो जाएगा। इसमें तो क्या कर लेंगे, दो हट जाएगा, तो इसमें क्या करेंगे चार और पाँच और सात का गुणा कर लेंगे। तो इसमें चार इंटू पाँच करेंगे कितना हो जाएगा बीस, और बीस इंटू सात करेंगे कितना इसमें हो जाएगा एक सौ चालीस। के, और बटे में क्या हो जाएगा इसमें तीन, नौ, छः और बारह। तो इसमें तीन से नौ भी और छः और तीन भी डिवाइड हो जाएगा, विभाजित हो जाएगा। तो इसमें क्या जाएगा तीन, तो इसमें आ जाएगा आंसर एक सौ चालीस बटे में तीन। के, तो यही इसका राइट आंसर होगा। के, तो इतना सभी को समझ में आया। तो इसमें क्या करना था, दो से विभाजित चार हो जाएगा। के, तो इसमें ये कैंसिल हो जाएगा और पाँच सात नहीं होगा, तो इसमें क्या करेंगे चार, पाँच और सात का गुणा कर लेंगे तो कितना जाएगा एक सौ चालीस। के, तो इसमें तीन, नौ, छः, तो इसमें तीन से विभाजित हो जाएगी, कितने नौ भी हो जाएगा, छः भी हो जाएगा और बारह भी। तो इसमें बटे में क्या रखेंगे तीन, तो आंसर बन जाएगा एक सौ चालीस बटे में तीन। ओके, तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है दो बटे में तीन, तीन बटे में पाँच और चार बटे में सात और नौ बटे में तेरह का L.C.M. ओके, तो इसमें क्या करना है, अंशों का L.C.M, अंशों का L.C.M दिया है दो, तीन, चार और नौ। ओके, और हरों का एचसीएफ, हरों का एचसीएफ क्या दिया है इसमें तीन, पाँच और सात और तेरह। ओके, तो इसमें क्या करेंगे दो, तीन, चार और नौ के। तो इसका L.C.M कितना बन जाएगा? दो, तीन, चार और नौ का L.C.M बन जाएगा छः और बटे में तीन, पाँच, सात और तेरह का एच सी एफ कितना बन जाएगा इसमें? एक के। तो इतना क्लियर हुआ सभी को। तो इसमें आंसर क्या बन जाएगा? छत्तीस के। तो यही इसका राइट आंसर होगा के। तो इसमें छत्तीस बटे एक दिया है, छत्तीस दिया है तो आंसर बन जाएगा छत्तीस के। तो यही इसका राइट आंसर होगा के। तो इतना सभी को समझ में आया। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, दो बटे में तीन, चार बटे में पाँच, छः बटे में सात का L.C.M के। तो इसमें भिन्नों का क्या दिया है? L.C.M और अंशों का L.C.M बटे में हरों का L.C.M के। तो इसमें क्या करेंगे? अंशों का L.C.M के। तो अंशों का L.C.M दिया है दो, चार, छः और बट्टे में क्या रखेंगे? हरों का के एच सी एफ तीन, पाँच और सात के। तो इसमें दो, चार और छः का L.C.M बन जाएगा इसमें कितना? बारह के और बटे में तीन, पाँच और सात का एच सी एफ क्या होगा इसमें? एक। तो इसमें आंसर बन जाएगा बारह के। तो यही इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है दो बटे में तीन, तीन बटे में पाँच, सात बटे में नौ और नौ बटे में तेरह का L.C.M के। तो इसमें अंशों का L.C.M कितना होगा? दो, तीन, सात और नौ के। और हरों का एच सी एफ दिया है तीन, पाँच, नौ और तेरह के। तो इसमें दो, तीन और सात और नौ का L.C.M के क्या हो जाएगा इसमें? अंठानवे के। तो दो, तीन, सात और नौ का L.C.M बन जाएगा अंठानवे और इसमें तीन, पाँच, नौ और तेरह का एच सी एफ के एच सी एफ क्या बन जाएगा? एक के। तो इसमें आंसर बन जाएगा अंठानवे के। तो इतना सभी को क्लियर हुआ, तो यही इसका राइट आंसर होगा के। तो नोट कर लीजिए।
तो इसमें क्या करना था, भिन्नों का L.C.M के, तो भिन्न वाले क्वेश्चन है तो भिन्नों का L.C.M, तो इसमें क्या लगेगा, अंशों का L.C.M और बटे में हरों का एचसीएफ के। तो इसमें एचसीएफ और क्या करेंगे, L.C.M, तो L.C.M दिया है दो चार छः तो बन जाएगा बारह, और एचसीएफ दिया है तीन पाँच सात तो आ जाएगा एक, तो आंसर बन जाएगा बारह। तो इसमें L.C.M दिया है कितना, दो तीन सात और नौ बन जाएगा कितना, अंठानवे। तीन पाँच नौ तेरह का एचसीएफ बन जाएगा एक, तो आंसर बन जाएगा इसमें अंठानवे के। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, वह लघुत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए जिसे बारह, अठारह, छत्तीस और पैंतालीस से विभाजित किए जाने पर क्रमशः आठ, चौदह, बत्तीस और इकतालीस से शेष रहे। तो ये क्वेश्चन पूछा है एसएससी 2014 में के। तो क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। तो हल करते हैं। तो इसमें क्या करना है, तो इसमें क्या दिया है, बारह, अठारह, छत्तीस और पैंतालीस से विभाजित किए जाने पर के, और क्रमशः दिया है आठ, चौदह, बत्तीस और इकतालीस शेष रहे। तो इसमें बारह और आठ में डिफरेंस कितने का है, इसमें चार का के। अठारह और चौदह में डिफरेंस मतलब कि अंतर कितना है, इसमें भी चार, छत्तीस और बत्तीस में भी चार का अंतर है और पैंतालीस और इकतालीस में भी चार का अंतर है ओके। तो इसमें क्या करेंगे, बारह, अठारह और छत्तीस और पैंतालीस का L.C.M बन जाएगा कितना, L.C.M बराबर एक सौ अस्सी के। तो एक सौ अस्सी इसका L.C.M बनेगा। तो इसमें क्या कर लेंगे, चार का अंतर है तो इसमें क्या करेंगे, चार से माइनस एक सौ अस्सी माइनस चार करेंगे के। तो इसमें माइनस कर लेंगे तो इसमें कितना बन जाएगा, एक सौ छिहत्तर के। तो यही इसका राइट आंसर होगा के। तो इतना सभी को समझ में आया, तो ऑप्शन में सी नंबर इसका राइट आंसर होगा ओके। तो ये क्वेश्चन एसएससी 2014 में पूछा गया सवाल है ओके। तो इसमें इसका L.C.M बन जाएगा कितना, एक सौ अस्सी माइनस इसमें चार का अंतर दिया है तो माइनस चार करेंगे तो कितना जाएगा, एक सौ छिहत्तर ओके। तो सी नंबर इसका राइट आंसर होगा।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करें जिसे 15, 18, 27 तथा 35 से भाग देने पर 9 शेष बचे। तो ये क्वेश्चन 2016 में पूछा गया सवाल है। ओके, तो क्वेश्चन को हल करते हैं तो इसमें क्या करना है, छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करें जिसे 15, 18, 27 और 35 है। के तो इसमें इनका L.C.M कितना बन जाएगा, L.C.M बन जाएगा 1890। के और इसमें भाग देने पर 9 शेष बचे। के तो इसमें 9 शेष बचे तो प्लस 9 करेंगे। के तो इसमें क्या कर लेंगे, 1890 प्लस 9 करेंगे तो कितना जाएगा इसमें 1899। के तो यही इसका राइट आंसर बनेगा। तो ऑप्शन में डी नंबर इसका राइट आंसर होगा। के तो इसमें 15 से भाग देंगे तो इसमें भी 9 शेष बचेगा, 18 में भी भाग देंगे तो इसमें 9 शेष बचेगा, 27 में भी भाग देंगे तो इसमें 9 शेष बचेगा और 35 में भी भाग देंगे तो इसमें 9 शेष बचेगा। ओके, तो इसमें L.C.M बन जाएगा 1890 प्लस शेष कितना दिया है 9, तो इसमें प्लस कर लेंगे तो 1899 जाएगा। तो इसमें डी नंबर इसका राइट आंसर होगा। तो ये ऐसे क्वेश्चन एग्जामों में ज़रूर देखने को मिलते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है 2016 में। ओके, तो नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, किन्हीं दो संख्याओं का गुणनफल 1000 है, यदि उनका महत्तम समापवर्तक 5 हो तो लघुत्तम समावर्त्य ज्ञात कीजिए। ओके, तो क्वेश्चन को हल करते हैं। तो इसमें L.C.M कितना दिया है इसका, किन्हीं दो संख्याओं का गुणनफल 1000 है। के तो 1000 और उनका महत्तम समापवर्तक कितना दिया है 5। के तो इसमें इसका एचसीएफ क्या हो जाएगा 5। के तो इसमें हो तो लघुत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए। तो इसमें क्या करेंगे, एचसीएफ दिया है 5, तो इसमें क्या कर लेंगे डिवाइड, 1000 में 5 का डिवाइड करेंगे तो इसमें 1000 कट जाएगा 5 से कितने बार में 200 के पाँच दूनी दस, दो सौ बार में कट जाएगा तो इसका L.C.M बन जाएगा 200। के तो यही इसका राइट आंसर होगा। ओके, तो इतना सभी को क्लियर हुआ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, दो संख्याओं का लघुत्तम समवर्ती 180 है, यदि इन संख्याओं का अनुपात चार अनुपात पाँच हो तो इनमें से छोटी संख्या क्या होगी? के तो इसमें छोटी संख्या क्या होगी? तो इसमें दिया है दो संख्याओं का लघुत्तम समवर्ती, कितना दिया है इसका L.C.M. दिया है 180 के, तो 180 दिया है। तो इसमें यदि इन संख्याओं का अनुपात कितना दिया है चार और पाँच के, तो इसमें चार अनुपात पाँच दिया है के, चार और पाँच का L.C.M. कितना बनेगा बीस के, तो इसमें हो तो इनमें से छोटी संख्या क्या होगी? तो इसमें छोटी संख्या क्या होगी? तो इसमें क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे के, तो इसमें एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, तो इसमें अठारह कट जाएगा कितने बार में, नौ बार में के। तो इतना क्लियर हुआ। तो इसमें छोटी वैल्यू पूछा है तो इसमें क्या करेंगे चार, तो इधर लिख देती हूँ चार इंटू नौ करेंगे तो इसमें जाएगा छत्तीस, नौ चौ छत्तीस के, तो यही इसका राइट आंसर होगा के। तो इतना सभी को समझ में आया। तो इसमें क्या करना था, इनका अनुपात चार और पाँच दिया है तो दोनों का L.C.M. लेंगे तो कितना बन जाएगा बीस। तो इसमें लघुत्तम समापवर्तक दिया है एक सौ अस्सी के, तो इसमें बीस से डिवाइड करेंगे तो इसमें कितना जाएगा एक सौ अस्सी कट जाएगा बीस से नौ बार में के। तो इसमें क्या करेंगे, छोटी संख्या क्या होगी, तो छोटी संख्या इसमें दी है चार, तो इसमें चार इंटू नौ करेंगे तो कितना जाएगा छत्तीस के। तो नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है और उनका लघुत्तम समवर्ती 180 है, तो दूसरी संख्या क्या है? तो ये क्वेश्चन आप कमेंट में बताना कि इसका आंसर क्या होगा। तो उम्मीद करती हूँ सारे क्वेश्चन आप सभी को समझ में आ गए होंगे। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.